हेलो दोस्तों आएे आज मूम्धाल की खीचड़ी बनाते हैं। यह हीचड़ी टाटा संपन की मूमधाल से बना रही ह wyglआ है। टाटा संपन की मूमधाल बहुत ही डूली हुए और बिना कीट नाशक्षे होती है। यह दाल बहुत ही गल्दी होती है। और इस खिचड़ी को बनाने के लिए मैंने संजीव कपूर के इंस्ट्रक्शन को फॉलो किया है तो चलिए देखते हैं ये खिचड़ी कैसी बंती है, इसका टेस्ट कैसा होता है और दिखने में ये कैसा लगता है खिचड़ी बनाने के लिए हमने सबसे पहले एक कप बासमती चावल और एक तेहाई कप मुँग की दाल को धो कर दो घंटा पहले भिगो दिया है कप हमने डेली चाई पीने वाली यूज किया है ये लगभग डेल्ड़ सव एमेल वाली कप है तो इसी से दोनों चीज़ों को नाप लेना है मैंने डाल और चावल को दो घंटे पानी में सोख करने के बाद अब इसे चान लिया है तो चलिए खीचुड़ी बनाना शिरू करते हैं पहले से गरम हो रही एक कड़ाही में एक टेबल स्पून घी डालना है आप इसे कुकिंवायल से या बटर से भी बना सकते हैं मगर मैं इसे आज घी से बना रही हूँ यहाँ पर तड़के में मैंने काली, मिर्च, पेजपाग और लॉंग लिया है थोड़ा सा जीरा भी डाले अब इसे चटक जाने दे अच्छी सी यह स्मेल आने लगी है तो यहाँ पर एक मीरियम साइज प्यास को चौक करके डाल दे इसे हमें लाल नहीं करना है अब प्यास थोड़ा सा पक चौका है तो हमें यहाँ पर छेना हुआ दाल और चावल दाल देना है इसे दो मिनित तक हम भूल लेंगे प्लेम को यहाँ पर तेज रखना है अच्छी तरह से चावल भूना जा चुका है तो अब यहाँ पर हम इसमें पानी डालेंगे ध्यान रहे कि पानी हमें कच्छा नहीं डालना है भूाइल पानी डालना है तो मैंने पहले से पानी को भूना रेडी रखा हुआ है तो अब यहाँ पर हम्येट पानी डाल दिया और पानी का अनुपाद यह है कि जतना चावल है उसका 30 गुना हमें पानी डालना है तो मैंने एक कप चावल लिया है तो यहाँ पर हमने पानी लिया है उसे बॉइल कर लिया है यहीं पर स्वाद अनुसार नमक डाल देना है यहां पर मैंने 1-2 टीज़ पून नमक डाला है आप अपने स्वाद के अनुसार नमक डाले अब जैसे ही इसमें बॉइल आए जाएगा हम फ्लेम को धीमा कर देंगे और धर का तब तक पकाएंगे जब तक पानी चावल बराबर ना हो जाए यानि पानी सूप कर बराबर हो जाना है तो अब वक्त है फाइनल रिजल्ट तो चेक करने की आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरह से यह चावल पक चुका है दस मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पकने दिया फिर इसे इस मोटे तले के तवे पर रखकर दस मिनट तक स्लो फ्लेम पर बिलकुल स्लो फ्लेम पर पकने दिया और फिर फ्लेम मैंने बंग कर दिया और अब यह रिजल्ट आपके सामने है तो इस पर अब ज्यादा कुछ करना ही है इसमें हमें थोड़ा सा फाइनल टच के लिए ऊपर से थोड़ी सी घी डाल देना है अब देख सकते हैं इसका दाना दाना बिल्कुल खिला हुआ है और कितनी अच्छी तरह से यह गल चुका है अब आप इसे अपने मन पसंद चीजों के साथ सर्फ करें फाइनली सर्फ करते हुए थोड़ा सा घीस पर और डाल लेते हैं इस पर थोड़ा सा धनिया की पत्ती डाल दें और देखिए कितनी अच्छी टाटा संपन की खिचोड़ी बन कर तयार है इसे आप ही ट्राई कर सकते हैं उमीद है यह रेसिपी आपको मायूस नहीं करेगा और बहुत आसानी से बन जाएगा तो दोस्तों इसे बनाएं खाएं और खिलाएं तो फिर अपने कमेंट सेक्षन में लिखें कि यह खिचोड़ी आपको कैसी लगी है और इसे मैं आज सर्फ करने वाली हूँ टमाटर की चटनी और धनिया की पत्ती के चटनी के साथ और यह दो आए खाएं और खिलाएं और अगर पसंद आए तो हमें लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें थेंक यू फर वाचिंग माई वीडियो बाबाई